हलो गाईज, वेलकम टो SGR एजुकेशन और मैं जानता हूँ कि कल आपने रिजल्ट्स देखें अपने UGC नेट के कुछ लोग खुश हैं, कुछ लोग थोड़े दुखी हैं, लेकिन जो लोग थोड़ा सा दुखी हैं या जो लोग खुश भी हैं, उनके लिए एक अच्छी कि आज सीटेट के फॉर्म आ गए हैं और लास्ट डेट है 27 ऑगस्ट की, जो भी लोग टीचर्स बरना चाहते हैं, जिनके पास बीएट की डिगरी है, या फिर कोई भी ऐलिमेंटरी डिप्लोमा है एजुकेशन में, तो आप कोई भी गॉर्मेंट रिकॉगनाइज होना ची यह ओविसली इंस्टुशन जहां से आपने डिप्लोमा किया है, एजुकेशनल डिप्लोमा किया है दो साल का, तो वो लोग अलिजिबल होंगे, यह सीटेट की ओफिशल नोटिफिकेशन पर चलते हैं, मैं आपको दिखा देता हूँ, आज यू कन सी गाइस हम सीटेट की व लब साइट पर आके यह नोटिफिकेशन आपका हिंदी में है, यह नोटिफिकेशन आपका इंग्लिश में है, यह कल ही एक आट तो, कल रात को ही आए हैं बेसिकली, और यह देखिए सीटेट का इंफिर्मेशन बॉलेटन है, जिन लोगों के पास वीड है, मैं सजेस्ट कर कर लीजेगा स्लेबर्स को, और अगर आपको एक्जाम का स्ट्रक्चर या कॉंटेंट देखना है, तो आप यहां से डाउनलोड कर सकते हैं, सारी की सारी इंफिर्मेशन इन्होंने साइट पे बहुत ही अच्छे तरीके से दे रखी है, तो बहुत अच्छा होगा कि आप य एडियर अल्टेनिटिव मिल जाता है, एज स्कूल टीचर और इसमें डीएससबी और वेकेंसी नंबर वेकेंसी बहुत ज्यादा रहती हैं क्योंकि टीचिंग में, एस कंपेर तो असिस्टेंट प्रोफेसर और उन्यूवस्टी में कम वेकेंसी आती है, दो तीन आती है, ए तो आप देख सकते हैं, जैसा कि मैं आपको अभी दिखा रहेता हूं, यह वाइल मैंने डाउनलोड करी है, सी नोटिफिकेशन में लिखा है, आपकी एकाट को यह नोटिफिकेशन आई है, नोटिफिकेशन में लिखा है, the Central Board of Secondary Education, अस्टार्टेन इन्वाइट इन्वाइ ठीक है गाईज आप इसमें नोटिफिकेशन में इसमें इतना ही है अगर आपको eligibility conditions देखनी है तो इसके लिए अलग column होगा और comment में भी पूछ लेना मैं eligibility बता दूँगा वीड का procedure बता दूँगा जो भी doubt हो comment में पूछ लेजेगा गाईज लोगों तक पहुचाएं ताकि कोई भी फॉर्म भरने से अट लीस्ट ना चूटे थैंक यू सो मच वाचिंग बाइबाई